नेशनलिज्म की शुरुआत मानी जाती है French Revolution से। French Revolution 1789 के अंदर होता है, जहां पे French Revolution में मोनार्की को हटा के पावर्स को जनता को दिया गया था, french सिटीजन्स के पास पावर आ गई थी। वहीं पे हम देखते हैं कि यही शुरुआत थी नेशनलिज्म की। तो इसका मतलब है अगर नेशनलिज्म की शुरुआत French Revolution से हुई है तो यूरोप के अंदर नेशनलिज्म आने का एक कारण भी French Revolution ही था। French Revolution होने से पहले मोनार्की का रूल france में हमें देखने को मिलता है। मोनार्की एब्सोल्यूट पावर्स का यूज करते हुए जनता को परेशान करती जा रही थी। इसी कारण से ये देखा गया कि लोगों ने Revolution लाने का सोचा और Revolution लाया गया। French Revolution के तहत हमारी मोनार्की जो थी उस समय france में काम करने वाली, उसे हटा दिया जाता है और उसकी जगह पे जनता का रूल आ जाता है, जिसे हम डेमोक्रेटिक रूल के नाम से भी जानते हैं।